हेलो दोस्तों, स्वीट डिश में rasmalai तो हर किसी की फेवरेट होती है। तो चलो आज इस rasmalai के फ्लेवर में ही बनाते हैं ये केक। तो आज हम Recipe Zone की इस केक सीरीज़ में देखेंगे rasmalai Cake. तो चलो फटाफट से रेसिपी करते हैं स्टार्ट। केक बेक करने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को प्री हीट करने के लिए रख देते हैं। जिस कढ़ाई में मैंने एक स्टैंड रख लिया है और इसे ढक करके एक दस मिनट के लिए हम प्री हीट करेंगे। तब तक कि हम केक का बैटर बना लेते हैं। केक बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे Vanila Primix. ये एक कप और इससे वन फोर्थ कप इतना मैंने प्रीमिक्स लिया है। इतने में आपका हाफ के जी का केक बन जाता है। और इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी का इस्तेमाल करते हुए इसका एक बैटर बना लेते हैं। पानी थोड़ा थोड़ा करके यूज़ करना है हमें, डायरेक्टली नहीं यूज़ करना है। पानी की क्वांटिटी ये आपके प्रीमिक्स की क्वालिटी पे डिपेंड करती है, तो ज़रूरत के हिसाब से पानी इस्तेमाल कीजिएगा। ये देखिए इस तरह का बैटर हुआ है। अब इसमें हम दो टेबलस्पून इतना डालेंगे Oil और इसे भी अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसमें वन फोर टी स्पून इतना मैं डाल रही हूँ rasmalai Essene और इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये बैटर बनकर रेडी हो चुका है हमारा। हाफ के जी का केक बेक करने के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ सिक्स इंच का ये केक टिन, जिसे मैंने ऑलरेडी Oil से ग्रीस कर लिया है और इसे बटर पेपर भी लगा लिया है। इसमें अब हमने ये जो केक का बैटर बना लिया है वो सारा डाल लेते हैं और इसे हम अच्छे से टैप करेंगे। एक चार से पाँच बार हमें इसे इस तरह से टैप कर लेना है ताकि इसमें की जो एयर बबल्स है वो निकल जाए। ये कढ़ाई जो है वो भी अच्छे से प्री हीट हो चुकी है। अब इसके अंदर रख लेते हैं हम केक टिन और इसे ढक करके एक पाँच से सात मिनट हाई फ्लेम पे और उसके बाद एक पच्चीस मिनट के लिए इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इस केक को बेक कर लेंगे। टोटल मैंने इसे पैंतीस मिनट बेक कर लिया है। आप देख सकते हो केक जो है वो अच्छे से बेक हो चुका है। एक स्क्यूअर इसमें डालकर देख सकते हो आप। ये देखिए ये भी क्लीन निकल चुकी है, यानी कि अच्छे से बेक हो चुका है। अगर इससे कोई केक का बैटर लगकर आता है तो और एक दस मिनट के लिए आप इसे बेक कर सकते हो। और इस केक को पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। ये अब अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसे हम इस तरह से डीमोल्ड करेंगे। पहले तो नाइफ से इसकी हम किनारे छुड़ा लेते हैं और फिर उसे फ्लिप करेंगे। इस केक का बटर पेपर जो है वो हटा लेते हैं। आप देख सकते हो केक कितने अच्छे से बेक हो चुका है और ये स्पॉन्जी भी हो चुका है। अब इस केक की हम लेयर कट करेंगे। मैं यहाँ पे इसकी तीन लेयर कट कर रही हूँ। तो नाइफ से पहले तो मैं इसे तीन लेयर की इस तरह से मार्किंग करके लूँगी और इस कट में हम इस तरह से धागा अटका देंगे और इस धागे को एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में खींच लेंगे।
इसी तरह से केक के तीनों लेयर जो है वो कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने दो सौ मिली इतनी Whipping Cream अच्छे से फेंट कर ली है। हाफ के जी के लिए ये इतनी सफिशिएंट होगी। और उसके अंदर rasmalai के फ्लेवर के लिए मैं जो ये rasmalai का रस होता है वो डाल लेती हूँ और हल्का सा येलो कलर इसमें डाल लेती हूँ और इसे एक बार अच्छे से कर लेंगे मिक्स। ये देखिए इस तरह का कलर मुझे चाहिए था। और अब इस Whipping Cream को हम भरेंगे पाइपिंग बैग में। यहाँ पे केक बोर्ड पे मैंने केक की फर्स्ट लेयर रख ली है और इसे हम आज शुगर सिरप से नहीं तो इस rasmalai के रस से अच्छे से सोक कर लेंगे। ये होममेड rasmalai है, इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड है, जिसकी लिंक आपको ऊपर दिए गए आई बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अब इसके ऊपर से हम लगाएंगे Whipping Cream और इस Whipping Cream को हम इस तरह से स्पैचुला से अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अब उसके ऊपर रखी मैंने केक की दूसरी लेयर और इस लेयर को भी अच्छे से सोक करेंगे हम rasmalai के रस से और उसके बाद इस पे भी लगाएंगे Whipping Cream. इसे भी अच्छे से हम फैला लेते हैं। इसे अच्छे से फैला लेने के बाद अब इस केक के ऊपर रखेंगे केक की तीसरी लेयर, जिसे मैंने उल्टा करके रख लिया है और इसे भी अच्छे से सोक करेंगे। और इसके साइड में जो गैप बनती है उसमें हम क्रीम फिल कर देंगे, जिससे इस केक को एक जैसी हाइट मिल जाएगी। और इस केक को अच्छे से हम क्रीम से सारी ओर से अच्छे से कोट कर लेंगे। और ये जो सारी क्रीम हमने लगाई है उसे हम स्प्रेड करेंगे इस तरह से पैलेट नाइफ से। सबसे पहले तो ऊपर की साइड जो है उसे अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं और इसके साइड्स को भी इस तरह से पैलेट नाइफ से अच्छे से हम स्प्रेड करेंगे। आप देख सकते हो ये केक को अच्छे से आइसिंग हो चुकी है। अब अब इस केक के साइड से हमें लाइंस चाहिए, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ जिगजैग स्क्रैपर और उससे हम इस तरह से इस पर लाइन निकाल लेते हैं और इसे इस तरह से ऊपर स्टार नोज़ल का यूज़ करते हुए डेकोरेट करेंगे। केक को किस तरह से डेकोरेट करना है ये टोटली आपकी क्रिएटिविटी है, आप आपके चॉइस के हिसाब से इसे डेकोरेट कर सकते हो। मैंने इस केक पे इस तरह से डिज़ाइन निकाल ली है और वही स्टार नोज़ल का यूज़ करते हुए मैं इस केक को बॉर्डर कर लेती हूँ। आप आपके केक को जब तक ये बॉर्डर नहीं करते हो तब तक वो बेकरी स्टाइल नहीं लगता है और इनकम्प्लीट होता है। केक और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे इसलिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ स्लाइस किया हुआ Pista. इसे हम केक की साइड से इस तरह से लगा लेते हैं। इसी के साथ इसमें और लगाएंगे हम Rose Petals, जिसे मैंने इस तरह से छोटे पीस में कट कर लिया है। और हमारा केक है rasmalai का, तो rasmalai तो इस पे चाहिए ही, तो यहाँ पे रखेंगे हम बहुत सारी rasmalai. इसके ऊपर से डालेंगे Pista के स्लाइस और Rose Petals और साथ ही में इसके ऊपर डाल देते हैं शुगर बॉल्स। ये सिल्वर शुगर बॉल्स हैं।
तो रेडी हो चुका है हमारा ये डिलीशियस सा rasmalai Cake. तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी केक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, आपके फैमिली और फ्रेंड सर्कल में इस रेसिपी को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग केक रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.